यहाँ पर एक सबसेट W दे रखा है जो आर क्यूब का सबसेट है और W के बारे में कहा गया है कि W is a subspace of dimension one, dimension two, dimension three और W is a not a subspace. जब भी आपसे subspace test करने के लिए बोलता है तो आप उसमें दो चीज़ें टेस्ट करना चाहिए, एक तो स्केलर मल्टीप्लिकेशन, स्केलर मल्टीप्लिकेशन और क्या उसमें ज़ीरो कंटेन कर रहा है। अगर इस सबसेट में ज़ीरो कंटेन नहीं करता है तो हम बोलेंगे ये subspace ही नहीं है। तो ज़ीरो का मतलब है ज़ीरो फ्रॉम आर क्यूब, क्योंकि एलिमेंट्स क्या कहाँ से आ रहे हैं, आर क्यूब से आ रहे हैं। तो ज़ीरो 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 अगर हम ये चूज करते हैं तो ये इस कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करता है, x plus y plus z equals to one. तो हमें यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में तो मिल जाएगा ज़ीरो और राइट में मिलेगा वन, जो कि इक्वल नहीं है। तो ये subspace नहीं होगा because of zero is not there, zero does not belongs to W. अब स्केलर चेक करो मत करो, और कोई प्रॉपर्टी चेक करने की जरूरत नहीं है। तो W is not a subspace. अगर subspace ही नहीं है तो उसकी हम डायमेंशन की तो बात ही नहीं कर सकते हैं, क्योंकि डायमेंशन की बात करी जाती है किसी भी स्पेस की, चाहे वो आइगन स्पेस हो, चाहे वो बेसिस हो, चाहे वो नल स्पेस हो, किसी भी स्पेस के हम डायमेंशन की बात करते हैं। तो यहाँ तो subspace ही नहीं है तो डायमेंशन की भी बात नहीं करेंगे।